में माचल से है शैलजार शर्मा हमारे साथ स्वागत है आपका हलो नमस्कार मैं जी नमस्कार नमस्कार सर जैहिन बताइए शर्मार मुझे अपनी मम्य के लिए पूछना है उनका शूगर लेबल नमस्कार, कलérus trusted और घबोशने में फिरवयो दर्ड सब्स आयार में झाला पानी करे और जीव है और जबने पापा के लिए पूछना है ना पापा के घुतने में जो नीचे वाली जगह होती है ना तो उसमें जैसे उठते टाइम जैसे नीचे बैटे होते हैं तो उठते राइम ना उसमें काफी दर्द होता है उठते टाइम से पैसे चलने में कोई दिक्कत नहीं है ठीका दाना, इसे खुब बारीक पाउडर बना लिजए, और आदा चम्मच, यह दो धाई गिराम, एक ग्लास गरम पानी में डालें, खुब गरम, यह चाहें तो उबाल लें, और इसमें अदा गिराम, तो, सारी, दो धाई गिराम तो यह आप डालेंगी, मेथी का पाउडर, اور एक चुटकी में जितना खाने का सोडा आप जानते होगे खाने का सोडा तुम मैं भी लहा है सब जानती उसमें मिला के ऐसे मिक्स करके गरमा गरम ये चुश्कियां लेकर पिलाई ही जीसे चाय होती ही न हम एक साथ में पी सकते हैं चुस्कियां लेकर पीते हैं ऐसे पिलाया करी रोजाना एक बार आपकी मम्मी को फाइदा मुम्किन है आपके डैडी को एक आता है गौन सिया इसे काला गौन भी कहते हैं लेकिन आजकल ये नकली भोत मिलने लगा असली ले और आदा गिराम सुबा न आपके पापा का भी ठीक होना मुम्किन है जी महराश्यू से है अगले कॉलर स्वागत है आपका क्या नाम है गुलाब सावन्थ जी गुलाब जी आपका सवाल क्या है मुझे पेट साब ने रोता है और अबले में बहुत साथ है पहले से ये एज क्या है आपकी एज तो 68 68 हाँ सावन साब देखिए आप ने उसका लिख लें तो फायता होगा अंदाज इसे याद रखेंगे तो कुछ भूल सकते हैं देखिए मेथी का दाना सौफ का दाना धनिया का दाना और सूखा वा आमला ये सौशो ग्राम खरीदें और एक चीज है जिसे कहते हैं सफेद गौन मौरंगा सफेद मतलब वाइट इसमें नकली बहुत मिलते हैं तो आप याद रखें बाकी चीज़े तो आप पहचानते ही हैं यही असली होता है बाकी सब नकली होते हैं सो ग्राम ये बिलें सब चीज़ों को सो ग्राम लेतर सब्सक्राइब अगले कॉलर हैं हमारे साथ प्रीतम को और स्वागत है आपका है जी कहां से बात कर रही है आपका सवाल क्या है सवाल है मेरे बीपी बहुत बढ़ता है कमर में दर्द रहता है लिए नहीं दा हाती कब से दिकत है यह तिन मेरी पैसात साल है है कुछ कमर को दर्द ढ mauvais आपके लिए और कमर के लिए कौई रोचैंज़ों बताए जी जी जी, छूर्णी, अचशे, दर्द की दवा आप कहते रहके, और बी-पी की भी दवा खाते रहे, और दिखिये, एक इसका ऐसा है, के जिससे जो बी-पी को भी कंट्रोल करता है, कॉलिस्टोल का भी बढ़ा दिश्मन है, और दिल का बड़ा खेयर लगता है दिल की जो blockage हो जाते ह Kayको जिसे कहते है उन तक को खोलता है और liver का भी बाहत ख़या लगता है और atıs का भी ख़या लगता है तो वो है जैतून का सिरका जैतून का सिरका तीं चम्मच दिन में और तीन चम्मच रात में पानी में मिला के लिए छोटे चाय की चम्मच और ये नीद आपको ऐसी आएगी कि कभी आप जवानी में सोते होंगे, इसे आप लेना शुरू करें, आपको पहले दिन से ही एसास होगा कि आप अच्छी नीद सो रहें, तो देखे, आपको पहले भी अराम मिल चुका है, और आपने दुबारा भी उसी विश्वास के साथ कॉल किया है, क्योंकि आपने वो धैरे रखा, आपने वो सयम रखा, दर्श को यही वो result होते हैं, जो आप लोगों तक हम पहुचाना चाहते हैं, क्योंकि जब आप लोग इंतजार कर लेते हैं, कुछ महीनों का, यह नहीं कि सालों साल आपको कोई ट्रीटमेंट करना है, लेकिन सबर तो रखना होगा अगर सबर कर सकते हैं, तो हमारे साथ ज़रूर जुड़े, लाइव का रक्रम है, लाइव आप लोग हकीम साहब से बात कर सकते हैं, पोन उठा क्या है? तर मुझे हचीन साब से बात करनी है, जी किरन, बताइए, मैं आपके सामने हाजिर हूँ, पैरों में दर्ता है, पैरों में दर्ता है, और पेट की Пष्लिऑ में दर्ता है, मैंने और तिया गुंद बंगॉया था आपकी यह या 24 तरीक को एक महिना हो गया जी जी और सिर मंग वा आया था है थीज तो मुझे उसके आरा मुझे था आराम नहीं हो सार जी न प्येड़ में न कमर में नहीं न मिलत मुझे जूँ ज्यादा हो गया किया ने डीश में कुछ जादा हो गया था सारर ठीक ही ठीक है अच्छाव बीटा देखो ये जिनको भी ज्यादा होता हो भी ठीक होते हैं उनको झ्वरा टा guidelines लगता है और जिनको कमी होता चला जाता है उनको बहुत जुद्दी फाइदा होता है तो आपको विवादा होगा अभी आपके पास चार महीने हैं यह को चार महीने चलेगा और अगर आप कोई गफलत कर रहे हैं जिसे यह वेस्टर ट्वाइलेट इस्तमाल नहीं कर रहे तो वो जुन करें और बहुत मेहनत कर रहे हैं तो उससे बाद आ जाईए जिस पहुचा वगएरा कपले धोना हाथ से बैट के जमीन में पहुचा लगाना बंद कर दे किचन में खड़े होगे सब काम करें और अभी बहुत गुंजाई से और जो बढ़ा था वो कम हो गया यह ऐसे कम होता जाएगा इसलिए आपको पता ने चला लेकिन बढ़के कम होना शुरू हुआ है आपको अगले पंदर दिन में खातिरखा फाइदा होना मुंकिन है मुन्नी है परीदाबाद से स्वागत है आपका मैं नमस्कार जी नमस्कार बोली तो मैं आपका प्रोग्राम रोज देखती मुझे बहुत अच्छा लगा जी शुक्रिया हाँ मैंने जब पहले फोन लगाया तो आपके और सीचल में लगा जाते हकीम दी से बात करना चाहा की हूँ जी जी मैं आजिर हूँ बताएं क्या सवाल है ऐसा है मेरा एक तु साठ्टा का दर्द कमर में उस कम चकम दर्श-वारे साल होगे और मैं पहले मेरे गुटनों में दर्द था तो मैं दवानिया खा रही हूँ काफी साल से चीके है और मैं मेरा बेटा था तैसे सालका तो उसकी पूस्थी खराब हो गई वो खतम होगया तो मेरे पहरों में एटैक पड़ इया तो आнихग रहिया तो मैं चल नहीं पाती थी अम मैं अकेली ही रहती हूं बिल्कुल और मैं दवाईयां खाके अब मेरे दर्द तो बंद है उसनों पर और शाटका का दर्द है वो नहीं खतम हो रहा है तो मेरे को सुगर भी है बीपी भी है और काफी साल हो गए इस तीजे को तो मैंने आपका प्रोग्राम देखा इसलिए मैंने आपके लिए फोन करा पर आपके हॉस्टिकल में लगा तो मेरे को उन लोगों ने कुछ भी नहीं पूचा फटाफट फटाफट दवाईयां भेज दी है और मेरे को तसली नहीं हो रही मैं आपके पूचना चाहती है बताई क्या दवाईया आपके पास हमें तो बड़ी मुश्किन से दवाईय देते हैं आपको फटाफट गैसे भेज़ दी हुआ और मैं कल मना भी कर रही थी अपी मत बहो फिर जब उन्हों ने भेज दिया जी क्या है आपके पास क्या दवाईय ये बताईया गोंड भेजा काला गॉंद अच्छुगंदा और अल्पी हल्दी और कलोटी समय कम है तो मेरी की पेटा मैं तो अकेली रहती हूं मेरे कौन दाने वाला है फिर भी मैंने कहनी से मंगाया ठीक है ठीक है अच्छा समय बहुत कम है आप जवाब सुन लिजे नहीं तो कॉल कर जाएगी प्रोग्राम खतम हो ज जाना चाहिए और यह खतम होने से पहले आपको रोग मुक करने की ताकत रखता है यह बात करते हैं अंगले कॉलर से पश्रिविहार से है सुमन स्वागत है आपका नमशकार मैडम जी नमशकार जैहिंजद मेरा यह कोश्चन नहीं पहले तो मैंने आपसे गौन थी यह मंग आप से बात कि थी उसके लिए हाइट बालों के लिए और मेरा यह सवाल है कि मेरे हस्बेंट की ना कल तबियात होगी थी खराब शॉप परी उनका राइट हैंड चलना बंद हो गया था और थोड़ा सा मुझ पर भी फैक्ट आया जैसे तो उसी टाइम डॉक्टर के गई है फ माइंड में फिर में ना ठीक तो उसके लिए आप कुछ बताएए थोड़ा अभी इनका मुझ में एफैक्ट है बोलने में भी थोड़ा सा आ रहा है और राइट हैंड नहीं चल रहा है उनका प्रॉपर कुछ पकड़ नहीं हो रही है जैसे लिखते हैं ना लिख भी नहीं कितनी आयू है भाई की 60 एर्स ठीक है अच्छा देखिए मैं यही कहता हूं कि 45 के बाद कभी भी हमें कोई अटेक हो सकता है यह फालिस का अटेक आया हलका सा अभी से होश्यार हो जाईए और आप मेरी बात बहुत गौर्ट से सुनेंगी मुझे मालूम है क्योंकि आपको फ दवा ले जो डॉक्टर देता है लेकिन यह क्लोटिंग नहीं खोल सकते हैं आप दवा जरूर ले और एकन उसका बस आज कल में बना ले आप दिल्ली से हैं तो आपको वहत आसानी भी होगी है यह चीज यहां मिलती है देखिए लिवू का रस निका लिए और अद्रक का रस निका लिए लेसन का रस निका लिए सब की तादाद एक एक लीटर हो और जैतुन का सिर्का इसमें एक लीटर मिलाएए और इन्हें तीन तीन चमच तीन टाइम दीजए तो इस बाद में जाकर दो टाइम कर देंगे यह ब्लॉकिश को ढूंड कर नकालता है और यह पांच म महिने में आपके जो खाविन हैं पती हैं उनको पूरा फाइदा हो जाना चाहिए और हर साल फिर दो तीन महिने जरूर पिलाया करें और इसे आप भी लें देखिए इस वक्त कोई भी इस दोर से गुज़र रहे हैं लोग के ना महिला सुरक्षित है ना पुरुश यह होता ह ही है मैं कहता हूँ पैतालिस साल के बाद यह हर किशी को होता है पता हो या ना हो जब यह अटेक आता है दीखिए भगवार ने आपको बचा लिया पती को आपने कुछ अच्छे काम की होंगे नहीं तो आदमी को बहुत तकलिफ होती है पूरा घर कारोबार सब ठप हो जात रहें मैं भी दूआ करूँगा और आप भी दूआ करिए कि उनको जल्दी फाइदा हो जाए